स्वागत है आप सभी का आज के इस सेशन के अंदर, जिसके अंदर हम telecom sector के बारे में सारी बातें जानेंगे और हम समझेंगे एक प्रैक्टिकल एग्जांपल्स के साथ कि हमें कौन सी ऐप के साथ किसी भी चीज़ का telecom sector का एनालिसिस करना चाहिए और अगर हमें telecom sector के अंदर निवेश करना है तो हमें किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए, उस चीज़ के बारे में भी अपने समझेंगे। तो नॉर्मली अभी अपने जिस बात की बात कर रहे हैं कि हमें एक इंट्रोडक्टरी वीडियो बनानी है जिसके अंदर हम telecom sector की बात कर रहे हैं। telecom sector का मतलब क्या होता है? जैसे कि आपने airtel की सिम यूज़ कर रहे हैं या फिर अपने jio की सिम यूज़ कर रहे हैं। वैसे तो jio एक फाइनेंशियल कंपनी है, लेकिन एक बात कर रहे हैं सिर्फ कि हाँ भी हमें telecom sector के बारे में जानना है। आज के टाइम में टेलीकम्युनिकेशन की एक फाइनेंशियल ग्रोथ काफ़ी अच्छी है। सबसे पहली बात समझें क्यों अच्छी है, क्योंकि सभी ने अपने जो पैकेजेस हैं उसके रेट्स बढ़ा दिए हैं, कंपनी के रेवेन्यू कंपनी लगातार बढ़ते चले जा रहे हैं। साथ ही साथ जो कंपटीशन लेवल है वो बहुत ही कम हो गया है। क्यों हो गया है? क्योंकि इसके अंदर नॉर्मली आज हर किसी के हाथ में स्मार्टफोन है और हर कोई एक अच्छा खासा पैकेज करवा के बैठा है। जब भी कोई पैकेज ऐसा नॉर्मली पैकेज करवाता है तो उसमें सिंपल सी बात है कि जो कंपनी की ग्रोथ है, कंपनी की रिवेन्यूज़ हैं, वो कंटिन्यूसली क्या होते चले जा रहे हैं, ग्रो होते चले जा रहे हैं। आज के टाइम में अगर इसकी बात करें कि जो फाइनेंशियल सेक्टर है इसके अंदर किस किस का कंपटीशन है, तो कंपटीशन लेवल के अंदर सिर्फ airtel है या फिर jio है और या फिर है वोडाफोन आइडिया we आई। तो वी आई का जो कंपटीशन लेवल है वो थोड़ा सा क्या हो गया, पहले के मुकाबले कम हो गया। हमें ये चीज़ देखनी है कि किस तरीके से कंपनीज जो है ग्रोथ कर रही है, क्या हमें इसके अंदर निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। लेकिन उससे पहले कुछ बेसिक अंडरस्टैंडिंग समझते हैं और समय के साथ हम आज ही वीडियो के अंदर इसके कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल्स भी देखने वाले हैं। चलो मार्केट के ट्रेंड को सबसे पहले समझना है, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, और अपॉर्चुनिटी समझना है कि कहाँ पे हमें क्या करना चाहिए, एंटर करना चाहिए। ग्रोथ पैटर्न को समझो, कंपनी के इमर्जिंग टेक्नोलॉजी को समझो, मार्केट की नीश को समझो कि मार्केट किस तरीके से अपना जो वर्क है वो कर रहा है। देखो सबसे पहले ग्रोथ की अगर मैं बात करता हूँ तो कंपनी की ग्रोथ के अंदर कंपनी किस प्रकार की टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रही है, कंपनी की अंदर कंज्यूमर की क्या डिमांड है, ग्लोबल की क्या कनेक्टिविटी है। जैसे कि airtel है तो airtel क्या प्रोवाइड करता है, airtel आउटसाइड इंडिया भी लोगों को सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, तो जो भी इंडिया के बाहर जाता है वो airtel का प्रोडक्ट को यूज़ करता है, ठीक है। लेकिन इसी के साथ साथ jio भी ऐसी फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन अगर बात करें टेक्नोलॉजी, तो टेक्नोलॉजी ज़्यादातर सबकी सेम ही होती है। जैसे <clears throat> जैसे jio है तो jio अपनी टेक्नोलॉजी वोल्टे वोल्टे यूज़ करता है, ठीक है। तो ऐसे ही सभी सभी जितने भी ये जो कंपनीज हैं वो सभी अपनी टेक्नोलॉजी यूज़ कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल कि जैसे फाइव जी है, सिक्स जी के ऊपर वर्क चल रहा है, फाइव जी मार्केट के अंदर ऑलरेडी लॉन्च हो चुका है। मार्केट की नीश को अगर समझे तो मार्केट के अंदर किस प्रकार से telecom sector के ऊपर, जैसे कि रूरल कनेक्टिविटी, आपको सभी को पता है कि पूरे ऑल ओवर इंडिया के अंदर jio का कोई भी पोल नहीं है, लेकिन फिर भी jio ने पूरे राजस्थान, पूरे इंडिया के अंदर क्या कर दिया, अपनी कनेक्टिविटी को इंक्रीज कर दिया है। नेक्स्ट पॉइंट की अगर बात करें तो रिसर्चिंग करनी है कि telecom कंपनीज और उनके फाइनेंशियल, तो telecom sector के अंदर आज 15 कंपनीज एस्टेब्लिश है, लेकिन हम सिर्फ और सिर्फ airtel को ही क्यों जानते हैं, ठीक है। और इसके अलावा जो कॉर्पोरेट्स हैं उसके बारे में भी अपने ये समझेंगे कि jio भी है। इसके अलावा अपने समझेंगे कि मार्केट के अंदर उनकी पोजीशन क्या है, उनकी रिवेन्यू कितना वो ग्रो कर रहे हैं, औरों के मुकाबले उनकी पीई रेशियो कितना है, क्या वो एनालाइज कर रहे हैं, उनके फाइनेंशियल डेट कितने हैं, या कंपनी की फाइनेंशियल हेल्थ कैसी है, प्रॉफिट मार्जिन कंपनी के कैसे हैं, रेवेन्यू ग्रोथ कंपनी कैसी है, इन सब के बारे में अपनी चर्चा करेंगे। लेकिन ये चीज़ जाननी बहुत ज़रूरी है कि हमें इन सब के बारे में पता होना चाहिए। टेक्नोलॉजिकल अगर इन्वेस्टमेंट की बात करें तो टेक्नोलॉजिकल इन्वेस्टमेंट मतलब कंपनी की एक ऐसी असेसमेंट करना कि कंपनी कौन सी टेक्नोलॉजी को यूज़ कर रही है। देखो, आज अपनों को ये बात पता है कि हम जब भी, भी कोई नंबर लेते हैं उस नंबर के साथ अपने बहुत सी डिटेल देते हैं, तो कंपनी के पास हमारी बहुत सी प्राइवेट डिटेल्स भी जाती है, ठीक है। हम हर जगह लॉगिन करते हैं तो नंबर से लॉगिन करते हैं, तो वहाँ पे भी कंपनी की बहुत सी हम अपनी personal details, balance detail bank के साथ कनेक्टेड होता है, लाइक पेटीएम नंबर से कनेक्टेड होता है। तो ये सभी चीज़ें हम क्या करते हैं, इनके साथ शेयर करते हैं। तो क्या इसके पास ऐसी टेक्नोलॉजी है कि ये हमारे प्राइवेट डाटा को क्या कर सके, प्रिजर्व कर सके। तो सब चीज़ों को हमें यहाँ पे एनालाइज करना है, रिसर्च करनी चाहिए, और इसके लिए कहाँ से रिसर्च करनी है वो आपको मैं दिख बताऊँगा। लेकिन अभी राइट now अपना एक कॉन्सेप्ट है कि हम एक बेसिक को समझें कि हमें क्या-क्या चीज़ें मार्केट में के लिए देखनी है, और इन सब चीज़ों को अपने देखते चले जाएंगे एक एग्जांपल के साथ भी। कॉम्पिटिटर एनालिसिस यानी कि कॉम्पिटिटर, जैसे airtel का कॉम्पिटिटर कौन है, jio है, या आपने पहले बोले कि पहले वोडाफोन भी था, आइडिया भी था, ठीक है, या फिर एम टी एन एल नाम से भी आता था, एम टी एन एल, पहले बी एस एन एल भी था, बी एस एन एल हालांकि आज भी है, लेकिन इतना उसकी ग्रोथ पोटेंशियल क्या है, बहुत कम है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट, अगर अपने बात करते हैं मार्केट शेयर की, तो कौन-कौन सी कंपनी यहाँ पे लिस्टेड है, उनका क्या सिस्टम है, वो सब देखना है। रेगुलेटरी कॉम्प्लाइंसेस, ये कंपनी की वेबसाइट के ऊपर जाके हम चेक कर सकते हैं, या फिर हम डेली न्यूज़ अपडेट्स देख सकते हैं कि कंपनी ने कोई ऐसा कॉम्प्लाइंस तो नहीं किया। अदरवाइज मैं आपको बताऊंगा कि एन एस ई जो स्टॉक ब्रोकर है, एन एस ई, इसके ऊपर हम जाके भी चेक कर सकते हैं कि कंपनी का कोई भी डिफ़ॉल्ट वहाँ पे हुआ है या नहीं हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट की एफ जी स्पेक्ट्रम एलोकेशन, यानी अंडरस्टैंड करो कि मार्केट के अंदर जो फाइव जी स्पेक्ट्रम है वो किस तरीके से काम कर रहा है, कंपनी की ग्रोथ स्ट्रेटेजी क्या है, कौन-कौन से इन्वेस्टर वहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं, इन्वेस्टर्स के बारे में जानना जरूरी है। साथ ही साथ ये जानना है कि प्रमोटर अपने कितने शेयर्स के ऊपर है। मान लो कंपनी के पास सौ शेयर है, सौ शेयर में अगर प्रमोटर फिफ्टी प्लस होता है या सिक्सटी प्लस होता है, that is a good condition, ठीक है, कि आने वाले टाइम में वो कितना इंक्रीज करता है। देखो 75 की तो लिमिट ही है, ठीक है, लेकिन वो कितना इंक्रीज कर रहा है उस हिसाब से भी अपने देख सकते हैं। कंप्लायंस स्टैंडर्ड को डेफिनेटली देखना, यानी कि कंपनी के जो कॉम्प्लाइंसेज है वो प्रॉपर तरीके से उन्होंने मैनेज किया है। जो कॉम्प्लाइंसेज कंपनी को किसने बताया है, कंपनी को कौन बताता है कॉम्प्लाइंसेज। अगर कंपनी लिस्टेड है तो वहाँ पे SEBI, security exchange board of India आता है, आरबीआई आता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया आता है, एनएससी, बीएसई, ये सभी के जो कॉम्प्लाइंसेज हैं वो पूरे हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, इन चीज़ों को भी हमें क्या रखना है, ध्यान में रखना पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट थिंग है रिस्क असेसमेंट। रिस्क असेसमेंट की अगर मैं बात करता हूँ तो कंपनी के अंदर हम पहली चीज़ क्या देखते हैं, कंपनी के अंदर देखते हैं कि कंपनी के अंदर जब भी हम निवेश कर रहे हैं, कंपनी के अंदर क्या-क्या रिस्क फैक्टर्स हैं। रिस्क फैक्टर्स जैसे कि कॉम्पिटिटर्स के बारे में जानना, ठीक है, कि इसका कॉम्पिटिटर्स कौन है, जो भी कॉम्पिटिटर है उस उसके फाइनेंशियल्स को चेक करना कि कॉम्पिटिटर के जो फाइनेंशियल्स हैं, ठीक है, कॉम्पिटिटर्स के जो फाइनेंशियल हैं वो किसी भी प्रकार से हमारे वाले से क्या होने चाहिए, बेहतर नहीं होने चाहिए। अगर कॉम्पिटिटर के फाइनेंशियल अच्छे हैं तो हमें डेफिनेटली कॉम्पिटिटर के पास जाना है, ठीक है, हमें वहाँ निवेश करना है। हम किसी भी कंपनी से इमोशनली अटैच नहीं है, हमें सिर्फ देखना है कि कौन सी कंपनी के फाइनेंशियल्स अच्छे हैं और हमें उसके बाद हमें उसका क्या करना है, एक्शन करना है। हमें देखना है कि उस सामने वाले के फाइनेंशियल्स कैसे हैं, यानी कि कुछ ऐसे रेशियोज देखो, जैसे कि सबसे पहले रेशियो अगर बात करूं तो पीई रेशियो, कि हाँ भी कंपनी का पीई रेशियो क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए, यानी कि एक रुपए के बदले, एक रुपए कमाने के बदले वो हमसे कम डिमांड कर रहा है, तभी हम क्या कर रहे हैं उसके अंदर निवेश कर रहे हैं। कंपनी की बुक वैल्यू भी क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। कंपनी के ईपीएस अर्निंग पर शेयर क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए कि कंपनी का अर्निंग पर शेयर बहुत ज़्यादा है। तो इस तरीके से हम इन सिनेरियो के ऊपर क्या कर सकते हैं, उनको एनालाइज कर सकते हैं। दूसरा सिनेरियो क्या हो सकता है, दूसरा सिनेरियो हो सकता है कि कंपनी का डिविडेंड कितना, कंपनी डिविडेंड कितना देती है, ठीक है, कंपनी का डिविडेंड प्रोफाइल वहाँ पे देखना पड़ेगा। थर्ड थिंग अपने बात करते हैं कि लॉन्ग टर्म ग्रोथ कंपनी की कैसी है। लॉन्ग टर्म ग्रोथ का मतलब क्या है कि पास्ट एक्सपीरियंस से, पास्ट एक्सपीरियंस है कि कंपनी की ग्रोथ कितनी है, क्या कंपनी का चार्ट हमेशा ऐसे ही चला है, ठीक है, या कंपनी का चार्ट कुछ इस तरीके से चला है। तो इस तरीके से जो होने वाली कंपनीज है वो डेफिनेटली एक दिन के अंदर आपको बड़े-बड़े लॉसेज या बहुत भारी लॉसेज दे सकते हैं, जो कि लॉन्ग टर्म में अच्छी बात नहीं है। थर्ड फोर्थ की अगर मैं बात करूं तो कंपनी के क्लाइंट्स कौन-कौन है, कंपनी के क्लाइंट्स कौन-कौन है। फिफ्थ, कंपनी के इन्वेस्टर्स कौन-कौन है। इन्वेस्टर्स का मतलब ये है कि क्या फॉरेन इन्वेस्टर ने निवेश किया हुआ है, क्या उसके अंदर रिटेल इन्वेस्टर का कितना शेयर है, वो सब चीज़ें हमें यहाँ पे देखनी चाहिए। तो वो हमें बताती है कि कंपनी के अंदर निवेश करना रिस्की है या नहीं है। लेकिन अगर अपने बात करें लेकिन अगर अपने बात करें रिवॉर्ड्स की, तो रिवॉर्ड्स हमें तभी मिलते हैं जब हम रिस्क को आइडेंटिफाई करते हैं और रिवॉर्ड्स। अच्छा, रिवॉर्ड्स के अंदर हम क्या चेक करते हैं, पास्ट डाटा चेक करते हैं कि कंपनी का पास्ट डाटा के अंदर क्या सिस्टम रहा है, ठीक है। कंपनी के कैपिटल एप्रिसिएशन चेक करते हैं कि कंपनी ने अपने कैपिटल को कितना इंक्रीज़ किया है पिछले कुछ समय के अंदर, लोग इक्विटी के अंदर कितना निवेश कर रहे हैं, लोग उसकी डेट में कितना निवेश कर रहे हैं, कंपनी ने अगर लोन ज़्यादा लिया हुआ है, ये बात पहले भी बताई थी कि कंपनी ने अगर लोन ज़्यादा लिया हुआ है तो वहाँ पर वो इंटरेस्ट भी क्या कर रही है, ज़्यादा पेमेंट कर रही है, ठीक है। लेकिन लोन का एक प्लस पॉइंट और है कि कंपनी अपने बिजनेस को क्या कर रही है, ग्रो कर रही है, कंपनी अपने बिजनेस को ग्रो भी कर रही है, ठीक है। तो ये भी चीज़ एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। लेकिन इंटरेस्ट की बात करें कि कंपनी अगर ज़्यादा इंटरेस्ट पे कर रही है तो वहाँ पे हमें इस दिक्कत वाली बात हमें देखनी चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट थिंग की अगर मैं बात करूँ तो इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजी डेफिनेटली हमारे पोर्टफोलियो को हम डाइवर्सिफाई करेंगे। हम सिर्फ इस चीज़ के ऊपर डिपेंड नहीं रहने वाले कि हमें सिर्फ और सिर्फ निवेश करना है शॉर्ट टर्म के लिए या, या फिर कोई मीडियम टर्म के लिए, हम वहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए भी जा सकते हैं। तो टेलीकॉम इन्वेस्टमेंट डाइवर्सिफाई करो, अपनी रिस्क को मैनेज करो सेक्टर वाइज। अलग अलग सेक्टर का अलग अलग काम होता है, जिस सेक्टर के लिए वो काम होता है उसको अपने समझेंगे कि telecom sector के अंदर खाली एक काम नहीं है, लेकिन कई सारे काम हो सकते हैं। लाइक वो ऐसे सेक्टर्स हैं जिनके पास प्राइवेट डाटाज अपना पड़ा होता है, वो ऐसे सेक्टर होते हैं जो कि कम्युनिकेशन की फील्ड में कितना आगे तक जा पाते हैं उसके बारे में भी अपने देखेंगे। कंपनी के I P Os आते हैं, टैक्टिकल एंट्रीज जो होती है, जैसे I P O, jio का I P O आया, मर्जर्स हो रहे हैं जैसे कि वोडाफोन आइडिया का मर्जर हुआ। इंडस्ट्री का क्या ट्रेंड चल रहा है राइट now, क्या इंडस्ट्री कभी फेल हो सकती है कि नहीं हो सकती, इन सब चीज़ों को अपने देखेंगे। उस हिसाब से क्या मूवमेंट के हिसाब से हम क्या करेंगे, निवेश करेंगे। देखो एंट्री करने का भी टाइम होता है, ऐसा नहीं है कि कभी भी एंट्री कर दी हमने, आज अपना को लग रहा है airtel अच्छा है या कोई भी अच्छा है तो हम उसके अंदर निवेश कर रहे हैं, ऐसा कहीं भी नहीं है। हमें सिर्फ वहाँ पर उसके टेक्निकल एनालिसिस को देखना है। राइट नाउ हम कंपनी के फंडामेंटल को समझने की कोशिश कर रहे हैं, जो अभी हम अभी हम समझेंगे इस चीज़ को कि कैसे हमें पूरा एनालिसिस करना है। देखो वीडियो लंबी जरूर हो रही है, लेकिन मैं चाह रहा हूं कि हम पूरे तरीके से हर एक चीज़ को समझते चले जाएं और आप मेरे साथ जुड़े रहें। Next point, company definitely conclusion और एक टेक अवे आपको अगर कहते हैं तो आप कंटिन्यूसली लर्निंग करते रहिए इस स्ट्रेटजी को कि telecom sector के ऊपर क्या क्या कोई न्यूज़ तो नहीं आ रही है, क्या उसका मर्जिंग ट्रेंड है, कंटिन्यू उस चीज़ को मॉनिटर करिए, उसके शेयर प्राइस के लिए अपडेट रहिए कि क्या क्या शेयर प्राइस है उसका, क्या क्या उसके ऊपर इफेक्ट पड़ रहा है, वो सब चीज़ें देखते हुए हम आगे बढ़ते चले जाएंगे। चलिए तो अब अपने आ गए हैं एक टिकर टैप जो वेबसाइट है टिकर फिनोलॉजी, इसके अंदर हम हमने जो सेक्टर पहले डिफाइन किया कि हमें टेली कम्युनिकेशन सर्विस प्रोवाइडर के बारे में नॉलेज लेना है, तो हमने फाइंड किया कि टोटल ऐसे 15 कंपनीज हैं जो कि आज के टाइम में मार्केट में लिस्टेड हैं। तो हम इसके बारे में सबके बारे में समझते हैं और आगे चलते हैं। देखिए सबसे पहले जो अपने बात कर रहे हैं कि हमारे पास कौन-कौन से कॉर्पोरेट्स हैं, जैसे कि Railtel कॉरपोरेशन है, वोडाफोन आइडिया है, जीटीएल है, हेल्थवे केबल डाटा है, MTNL, Bharti Airtel, Tata communication, Indus tower and this and this Reliance communication. तो अभी अपने देखते हैं कि इनके रिटर्न्स कितने हैं। देखो Railtel ने 248% रिटर्न दिया पिछले एक साल के अंदर अंदर, वोडाफोन ने ट्रिपल वन, इसने 94% रिटर्न्स दिए। तो ये सभी उनके रिटर्न परसेंटेज है। लेकिन सबसे अच्छी कंपनीज के बारे में बात करें तो Railtel ने काफ़ी अच्छा जो है काम किया। तो आज अपने Railtel का ही क्या करते हैं, Fundamental analysis करते हैं और समझते हैं कि ऐसा क्यों हुआ कि Railtel ने हमें क्या दिया, बहुत अच्छा रिटर्न दिया। चलिए, तो Railtel के ऊपर क्लिक किया तो Railtel का पूरा डाटा यहाँ पे आ गया। अब अगर मैं आपसे बात करूँ कि आपको किसी शेयर के ऊपर एनालिसिस करना है, ठीक है, तो चलिए अपने ध्यान से समझते हैं। अब इस शेयर के ऊपर मेरे को एनालाइज करना है तो कंपनी ने मुझे बहुत सी डिटेल यहाँ पे क्या कर रखी है, प्रोवाइड कर रखी है। तो राइट now मेरा मिशन क्या है, सिर्फ और सिर्फ Fundamental analysis करना, ठीक है। Fundamental analysis कर रहे हैं और जब मेरे को ऐसा लगेगा कि हाँ ये कंपनी मेरे लिए बहुत अच्छी है और मेरे हिसाब से मैं इसके अंदर लॉन्ग टर्म निवेश करना चाहता हूँ, मेरे लिए बेस्ट कंपनी, तब मैं ये देखूंगा कि मेरे को एंट्री कहाँ करनी है और वहाँ अपने देखेंगे टेक्निकल एनालिसिस, ठीक है, वहाँ अपने टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर आएंगे। चलिए, तो सबसे पहले अगर बात करें Railtel कॉरपोरेशन जो है वो, अ, जो कंपनी ऑफ इंडिया लिमिटेड है, definitely it is a government company. सबसे पहले तो ऐसा लग रहा है कि it is a government company because India word यहाँ पे यूज हुआ है। ट्रिपल फोर यानी कि आज का उसका रेट है जो चार सौ चवालीस रुपये है, जो कि कल की तारीख के अंदर इसने क्या किया है, फिफ्टीन परसेंट की बढ़ोतरी करी, ठीक है, जो कि बहुत बड़ी बात है। फिफ्टी टू वीक्स यानी आज से एक साल पहले अगर देखें तो नाइन्टी सिक्स इसका जो था, कम से कम इसने इतना जो लो किया, आज इसका रेट कितना हो गया, थ्री टाइम्स फोर टाइम्स हो गया है, ठीक है। मार्केट के अंदर इसकी कैप कितनी है, चौदह हज़ार दो सौ, two forty nine C R. Enterprises value यानी आज के आज अगर इसको बेच दिया जाए तो इसकी वैल्यू कितनी निकलेगी, चौदह हज़ार नौ करोड़। मतलब ये तो बहुत अच्छी बात है। चौदह हज़ार नौ करोड़ का मतलब क्या हुआ कि इस वैल्यू पे आज इसकी वैल्यू है, लेकिन मार्केट ने इसकी वैल्यू कितनी लगा रखी है, near about two forty rupees pre two forty crore premium में, है ना, तो बहुत अच्छी बात है। कितने शेयर्स हैं इसके, बत्तीस हज़ार शेयर हैं। पी रेशियो सिक्सटी सिक्स है। देखो पी रेशियो सबके हिसाब से अलग अलग होता है, किसी का पी रेशियो सिक्सटी सिक्स टाइम भी अच्छा है, किसी का पी रेशियो सिक्सटी टाइम भी बेकार है। इसका मतलब क्या है कि एक रुपये देने के लिए हमें इसके सिक्सटी सिक्स टाइम पैसे देने पड़ रहे हैं, ठीक है, सिक्सटी सिक्स टाइम्स। पीबी रेशियो यानी कि बुक वैल्यू, बुक वैल्यू भी ठीक है, फेस वैल्यू दस रुपये है। डिविडेंड यील्ड यानी कि डिविडेंड भी देती है, देखो डिविडेंड भी दे रही है, यानी कि एक रुपए के लिए fifty seven point five seven क्या दे रही है, ये डिविडेंड दे रही है, जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। जो कैश है वो काफ़ी अच्छा कैश है इसके पास।
Two thirty nine crore definitely देखो, अब देखो इनके पास एंटरप्राइज इक्विटी कितना है ये, और इन दोनों को ऐड करो कैश को, तो इन दोनों को ऐड करने के बाद मार्केट कैप कितनी होगी, यानी कि इनके पास जो मार्केट कैप है उसका मतलब क्या हुआ, जो इनकी इक्विटी है, जो इनके पास इक्विटी है यानी कि लोगों ने पैसा दिया, जो इक्विटी मार्केट है इनके खुद के पैसे लगे हुए प्लस इनके पास कैश, इन दोनों को जब अपने मर्ज करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, मार्केट की कैप आ जाएगी। अर्निंग पर शेयर छः रुपये प्रति शेयर का क्या कर रही हैं, अर्निंग कर रहे हैं। और इसी के साथ प्रमोटर होल्डिंग 72%, देखो 70% से भी ज़्यादा, तो डेफिनेटली ये एक अच्छा पॉइंट है। कंपनी के रिस्क एनालिसिस करते हैं, तो रिस्क एनालिसिस के अंदर कंपनी में मैं क्या आइडेंटिफाई किया, कंपनी का डेट जीरो है, देखते जाओ कितना बेहतरीन चीज़ है। कंपनी का डेट जीरो, कंपनी की प्रमोटर होल्डिंग ओके, ये भी ओके, ईपीएस भी काफ़ी अच्छा है कंपनी का, सेल ग्रोथ 27%, हर साल कंपनी की सेल इतनी हो रही है। Rate of return equity, equity के ऊपर रेट भी अच्छा मिल रहा है, डेफिनेटली कैपिटल एम्प्लॉयड भी इसका अच्छा है। कैपिटल एम्प्लॉयड मतलब क्या कि कंपनी का कितना जो नेटवर्थ है वो कितना ज़्यादा इंप्रूव हो रहा है, कंपनी कैपिटल कितनी एम्प्लॉयड हो रही है, इसके ऊपर वो कितना रिटर्न, कंपनी ने जितना पैसा अपना लगाया अपने पैसे के ऊपर वो कितना रिटर्न ले रही है, वो कैपिटल एम्प्लॉयड होता है, वो 16%। तो ओवरऑल कंपनी की वैल्यूएशन फाइनेंशियल काफ़ी स्टेबल लग रही है। अच्छा, अगर अपने प्राइस चार्ट की बात करें तो 2000 फैब से 2023 ये नियर अबाउट 100 के आसपास था, लेकिन आज ये 400 के आसपास है। पीई चार्ट यानी कि जो कंपनी का पीई रेशियो है वो भी धीरे धीरे क्या होता चला जा रहा है, इंप्रूव होता चला जा रहा है। अभी इन सब के बीच में क्या है, कंपैरिजन है। कंपैरिजन देखते हैं। देखो पीई रेशियो इसका जीरो दिखा रहा है, लेकिन जीरो होता नहीं है, कहीं ना कहीं यहाँ पे ही मिस्टेक है। लेकिन देखो क्या टाटा कम्युनिकेशन के लिए आप 151 टाइम्स पैसा देना पसंद करेंगे? नहीं, 55 टाइम्स, 17 टाइम्स, ठीक है। तो इंडस टावर भी पीई रेशियो के हिसाब से अच्छा ही है। देखो यहाँ पे दो चीज़ें होती है, देखो दो चीज़ें होती है, एक होता है पीई रेशियो, एक होता है ईपीएस रेशियो, एक होता है ये दोनों, ठीक है। इन दोनों को जब अपने मल्टीप्लाई करते हैं ना, PE ratio multiply with EPS, तो हमारा क्या आता है, प्राइस आता है, मार्केट वैल्यू। करके देख लो, ये 66 है और ये 6 है, ठीक है। अभी 67 ले लो इसको, 67 अप्रॉक्स, अप्रॉक्स देखना कैसे निकलेगा, सिक्स सेवन जा forty two, four six thirty six और फोर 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 जीरो टू। अब 63 है तो कुछ परसेंटेज, मतलब 66, 63% के आसपास क्या हो जाएगा, ये 40 और ऐड हो जाएगा, क्योंकि 66 का 66 इंटू वन करोगे तो भी क्या इंक्रीज होने वाला है, मतलब 66 इंक्रीज होना है तो 60 का 63%। तो मैं यहाँ पे आपको मैथ्स नहीं सिखाने वाला, लेकिन ओवरऑल 40 और इंक्रीज हो जाएगा। तो जब इन दोनों को मल्टीप्लाई किया जाएगा E P S into P E, तो वहाँ पे क्या आ जाएगा आपका ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। अब देखो इसका कंटिन्यूसली क्या हो रहा है, पीई इंक्रीज हो रहा है, जबकि पीई इंक्रीज के बजाय आपका यहाँ पे क्या होना चाहिए, ईपीएस इंक्रीज होना चाहिए। अगर मैं बात करूँ एक छोटे से एनालिसिस की, तो इंडस टावर का, इंडस टावर का जो ये मेंटेनेंस है ये बहुत अच्छा है। क्यों अच्छा है? क्योंकि इसका अर्निंग पर शेयर ज़्यादा है और इसका पीई रेशियो क्या है एज कंपेयर टू दिस बहुत कम है। तो ये एक अच्छी कॉर्पोरेट मैं मानता हूँ कि इंडस टावर एक अच्छा, अ, जो है, अ, प्रोसेस हमें दे सकता है। देखो इक्विटी पे रिटर्न ये भी इतना ही दे रहा है, 16.57 ये भी इतना ही दे रहा है। अर्न ऑन इक्विटी यहाँ पे भी ठीक है क्योंकि इसके ज़्यादा शेयर्स हैं, दैट्स वाई इतना हमें यहाँ पे शो हो रहा है। चलो ठीक है, तो एक इंडस टावर इस पूरे, अ, जो पीयर कंपैरिजन है इससे ऐसा लगता है कि इंडस टावर पर तो पहला अगर मैं अपने वॉच लिस्ट में डालूंगा तो इंडस टावर को डालूंगा, दूसरा मैं डालूंगा Railtel को, और बाकी सब देखो, बाकी सब देखो ये केबल का क्या है, यहाँ पे केबल का पीई रेशियो इतना है लेकिन ईपीएस देखो बिल्कुल कम है, बिल्कुल कम है, तो इसको मैं नहीं मानूंगा, इसको बिल्कुल नहीं, ये भी बिल्कुल नहीं। देखो पीई रेशियो 548 टाइम्स कोई नहीं देगा, इसके बाद इतना ये भी कोई नहीं देगा, ये बिल्कुल बेकार है। इसके बाद बात करें दिस वन टाटा कम्युनिकेशन, तो इसका पी रेशियो का डिफरेंस बहुत ज़्यादा है, तो इसको भी मैं नहीं ध्यान में दूंगा। लेकिन अगर मैं बात करूं इसका, तो ये एक बात ये कि पीई रेशियो इसका कहीं ना कहीं गलत है, इसके बारे में चेक करते हैं। वोडाफोन आइडिया के बारे में भी गलत है, तो ये दोनों का हमें क्या करना पड़ेगा, रीचेक करना पड़ेगा और फिर देखते हैं क्या है, ठीक है। सेल्स ग्रोथ की अगर मैं बात करता हूँ इसी कंपनी की, जिस कंपनी का नाम Railtel है, तो Railtel की सेल ग्रोथ काफ़ी अच्छी है, डेफिनेटली देखो इंक्रीज होती चली जा रही है। प्रॉफिट ग्रोथ के अंदर कंपनी ने थोड़ी बहुत क्या दिखाई है पीछे इसके मुकाबले कमी दिखाई है, बट इट्स ओके, कोई ना कोई तो एक वजह होगी जिस कारण कंपनी के प्रॉफिट्स क्या हुए हैं, कम हुए हैं। लेकिन कंपनी के जो ग्रोथ, अगर प्रॉफिट कम होते हैं, ठीक है, तो ईपीएस कम हो रहा है और वहाँ पे पी रेशियो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, और दोनों का मल्टीपल तो मार्केट शेयर है ही। रिटर्न ऑन इक्विटी भी क्या हो रहा है, कम हो रहा है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, जो कैपिटल नेटवर्थ है वो भी क्या हो रही है, पहले के मुकाबले काफ़ी कम हो रही है, ठीक है। तो cash to price to cash flow, cash flow भी काफ़ी ठीक है इसका। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो, इंटरेस्ट जो इन्होंने पेमेंट वगैरह करनी है, जो इंटरेस्ट इनका कवर होने वाला है वो भी 29% के आसपास है, ठीक है। तो ओवरऑल कंपनी के अंदर प्रमोटर का जो शेयर है वो 72% है, पब्लिक 22%, DII, FIIs। पिछले किसी लंबे समय तक कंपनी ने कोई भी प्रमोटर ने शेयर सेल भी नहीं किया है। कंपनी की कंटिन्यूसली सेल्स जो है वो इंक्रीज होती चली जा रही है, 2023 के लास्ट इनकी इतनी इंक्रीज हुई है, खर्चे भी इंक्रीज होते चले जा रहे हैं, ठीक है। कंपनी की इनकम जो है वो अदर इनकम भी कम हुई है, लेकिन ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स कंपनी के काफ़ी बढ़ते चले जा रहे हैं। टैक्स जो है कंपनी ज़्यादा पे की है क्योंकि इनकम ज़्यादा हुई है तो टैक्स ऑब्वियसली ज़्यादा देना पड़ेगा।
प्रॉफिट आफ्टर टैक्स भी इंक्रीज हुआ है, ईपीएस जो है इंक्रीज हुआ है। देखो यहाँ पे सबसे अच्छी बात है ईपीएस इंक्रीज हुआ है। कंपनी की सेल्स वगैरह प्रॉफिट एंड लॉस अगर देखी जाए पिछले कुछ समय की तो भी कंपनी ने काफ़ी अच्छा ग्रोथ किया है। ओके ओके चलो इन्वेस्टमेंट लोन्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पे आ, कोई इनटेंजिबल वर्क इन प्रोसेस नहीं है, कंपनी के लोन्स भी काफ़ी कम है, कंपनी की ग्रोथ काफ़ी अच्छी वहाँ पे महसूस हो रही है, कंपनी का प्रॉफिट फ्रॉम ऑपरेशन भी ठीक है, कंपनी का ऑपरेटिंग कैश फ्लो भी ठीक है, इन्वेस्टिंग कैश फ्लो में थोड़ा डाउन है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फाइनेंसिंग भी कम है, ठीक है। तो ओवरऑल कंपनी का एक अच्छा एक अच्छा सिनेरियो मैं मानता हूँ। देखो पिछले 2023 के अंदर उन्होंने तीन बार डिविडेंड दिया और तीन रुपये पॉइंट पैंतीस पैसे इतना रुपये डिविडेंड उन्होंने दे दिया, तो ठीक है, इट्स वेल एंड गुड, ठीक है। टेन परसेंट के आसपास डिविडेंड दे रही है तो काफ़ी अच्छा डिविडेंड रेशियो भी है। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के पास दस हज़ार तीन सौ अस्सी करोड़ शेयर्स भी पड़े हैं। Total holding president of India के नाम पे ही होती है। कुछ रिपोर्ट्स है, क्वार्टरली रिपोर्ट जो है पाँच नवंबर 2023 को लॉन्च करी इन्होंने, और इन सब चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए हम एक कंक्लूजन पे पहुंच सकते हैं। चलिए अब एक कंक्लूजन की बात कर लेते हैं। अगर कंक्लूजन की बात करें, ओके, कंक्लूजन की अगर अपने बात करते हैं तो सबसे पहली चीज़ सबसे पहली चीज़ कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में बात करते हैं तो फाइनेंशियल्स अप्रूव्ड, ओके, कंपनी के फाइनेंशियल्स अच्छे हैं। सेकंड थिंग कि पीई रेशियो के अंदर जो है वो थोड़ा सा क्या है, मेरे को एक आ, बात करें कि मैं 80% तक क्या हूँ, सेटिस्फाइड हूँ, लेकिन 80% ओनली, क्योंकि इसका P ratio as compare to Indus बहुत मतलब थोड़ा सा क्या फ़र्क डाल रहा है, तो मैं इंडस को इसके अंदर ज़्यादा वोट देता हूँ। उसके बाद इंडस का एनालाइज करेंगे इन्हीं तरीके से कि कंपनी के पास क्या लोन है, क्या प्रमोटर होल्डिंग है, क्या कंपनी का फ्लो है, उन सब चीज़ों को देखते हुए अपने इंडस के अंदर भी निवेश कर सकते हैं। तीसरी चीज़, कंपनी के फंडामेंटल्स के हिसाब से कंपनी के पास लोन जो है वो है नहीं, तो यहाँ पे मैं पॉजिटिव हूँ। फोर्थ, कंपनी के प्रमोटर की होल्डिंग वो भी ओके है, कंपनी की ग्रोथ काफ़ी अच्छी चल रही है। तो ये एक सारे सिनेरियो के बेस के ऊपर मैं इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड करता हूँ। मैं नहीं कहता कि इसको बाय करो, बिकॉज आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर एनालिस्ट को चेक कराओ, उसके बाद जाके निवेश करना। लेकिन ओवरऑल मैं मानता हूँ कि हाँ, ये कंपनी आने वाले समय में काफ़ी अच्छा ग्रो करेगी। और इसके अंदर एंट्री कैसे लेनी है उसके लिए हमें क्या चेक करना पड़ेगा, इसका टेक्निकल एनालिसिस चार्ट, ठीक है। इस चार्ट को एनालाइज करना पड़ेगा कि हमें किस पॉइंट पे आके क्या करना है, बाय करना है, और उसके बाद हम क्या करेंगे, इसके अंदर बाइंग सेलिंग प्रोसेस को शुरू करेंगे। So that's all for today. Thank you for watching this video. I hope you like it. Definitely मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें अगर आपको पसंद आ रही है, शेयर कीजिए इसको और सब्सक्राइब भी कीजिए, ताकि मुझे इस बात का कॉन्फिडेंस मिले कि मैं इस कंटेंट को बहुत अच्छे से बना रहा हूँ और आने वाले समय में धीरे-धीरे और अच्छे से मैं इसको बनाता रहूँ। Thank you very much, have a nice day, all the best.